परमक्रधान के चार उवेस्तान में जो बैठा रहे सर्वशक्ति मान की छाया में ठिकाना वो पाएगा ये भाग्य उसके पंखों के नीचे शरन मिलेगी तुझे छेपा लेगा परमे उसके पंखों के नीचे शरन मिलेगी तुझे छेपा लेगा परमे यह ला मेरी शरन है मेरा द्रडगड फातक वो है उसकी सचाई मेरे लिए ढाल जिलम है मैं उसी पथरो सा रखता हूँ उसकी सचाई मेरे लिए ढाल जिलम है मैं उसी पथरो सा रखता हूँ उसके पांखों के नीचे शरण मिलेगी तुझे छेपा लेगा परों में जाग के हर एक घर से दिन में उढने वाले हर तीर से अंदकार में फैलने वाले माहरोग से मैं कभी भी न डरूँगा अंदकार में फैलने वाले महारोग से मैं कभी भी न डरूँगा उसके पंखों के नीचे शरण मिलेगी मुझे छेपा लेगा परो में उसके पंखों के नीचे शरण मिलेगी मुझे छेपा लेगा परो में हजार और दस हजार लोग मेरे निकट जब गिर जाएंगे तो भी वो मेरे पास कभी ना आएंगे वो मेरा शरनस्तान है तो भी वो मेरे पास कभी ना आएंगे वो मेरा शरनस्तान है उसके पांखों के नीचे शरन मिलेगी तुझे छेपा लेगा परों में उसके पांखों के नीचे शरन मिलेगी तुझे छेपा लेगा परों में मेरा सहारा है कोई विपती ना आएगी कोई दोग मेरे डेरे में ना आएगा क्योंकि दूतों का पहरा होगा क्योंकि दूतों का पहरा होगा उसके पंकों के नीचे शरण मिलेगी मुझे छिपा लेगा परों में उसके पांखों के नीचे शरण मिलेगी, तुझे छेपा लेगा बरो में शेवसाप और अजबर को, तु बिलकुल को चल देगा उसके नाम पर मैंने भरोसा रखाय है, इसलिए वो छुडाएगा उसके नाम पर मैंने भरोसा रखा है, इसलिए वो छुडाएगा उसके पांखों के नीचे शरण मिलेगी, तुझे छेपा लेगा बरो में उसके पांखों के नीचे शरण मिलेगी, तुझे छेपा लेगा बरो में कुष्टो के समयम में मैं उसको पोकारूंगा तब छुटकारा देकर वो मेरी रक्षा करेगा मेरा प्राण प्रिय येश्यू है तब छुटकारा देकर वो मेरी रक्षा करेगा मेरा प्राण प्रिय येश्यू है उसके पांखों के नीचे शरण मिलेगी तुझे छेपालेगा परो में झालेगा परो में